अब मेरा चौदहवा एक्सरसाइज है Sikandar. Sikandar का जन्म तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व में हुआ। इनका जन्म कब हुआ था? तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व में। उसका पिता फिलिप था। Sikandar के पिता का नाम फिलिप, फिलिप था, याद रखना है। फिलिप तीन सौ उनसठ ईसा पूर्व में मकदूनिया का शासक बना। कहाँ का शासक बना? मकदूनिया का। इसकी हत्या तीन सौ उनतीस ईसा पूर्व में कर दी गई। इसकी हत्या तीन सौ उनतीस ईसा पूर्व में कर दी गई। Sikandar अरस्तु का शिष्य था। Sikandar अरस्तु का शिष्य था, याद रखना है, समझे। Sikandar ने भारत विजय का अभियान 326 ईसा पूर्व में प्रारंभ किया। Sikandar का सेनापति सेल्यूक, सेल्यूकस निकेटर था। सेल्यूकस निकेटर था, याद रखना है। Sikandar को पंजाब के शासक पोरस के साथ युद्ध करना पड़ा, जिसे हाइडेस्पिस युद्ध, युद्ध या झेलम विस्तता का युद्ध के नाम से जाना जाता है, जिसको हाइडेस्पिस के युद्ध या झेलम का युद्ध के नाम से जाना जाता है। Sikandar की सेना ने ब्यास नदी के पश्चिमी तट पर पहुंचकर उसे पार करने से इनकार कर दिया। समझे, ये सब ध्यान रखना है जो अंडरलाइन कर रहे हैं। Sikandar स्थल मार्ग द्वारा 325 ईसा पूर्व में भारत लौट, भारत से लौटा। यहाँ से भारत से कब लौटा? 325 ईसा पूर्व में लौटा। Sikandar की मृत्यु 323 ईसा पूर्व में बेबीलोन में 23 वर्ष की अवस्था में हो गई। कितने वर्ष के? 33 वर्ष, 33 वर्ष के अवस्था में हो गई। Sikandar का जल सेनापति का नाम निर्याकस था। जल सेनापति का नाम निर्याकस था। Sikandar का प्रिय घोड़ा बहुकेफला था। इसी के नाम पर इसने झेलम नदी के तट पर बहुकेफला नामक नगर बसाया। इसके बाद मेरा पंद्रहवा एक्सरसाइज है मौर्य साम्राज्य। मैं इसको अगले वीडियो में बताऊंगा। आप मेरे चैनल पर हैं नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक करना भी मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।